दोस्तों, chanakya Niti Chanakya द्वारा रचित एक नीति ग्रंथ है जिसमें जीवन को सुखमय और सफल बनाने के लिए उपयोगी सुझाव दिए गए हैं। इस ग्रंथ का मुख्य विषय मानव समाज को जीवन के हर एक पहलू की व्यवहारिक शिक्षा देना है। Chanakya एक महान ज्ञानी थे जिन्होंने अपनी नीतियों की बदौलत चंद्रगुप्त मौर्य को राजा की गद्दी पर बिठा दिया था। जानिए Chanakya की कुछ ऐसी महत्वपूर्ण नीतियां जो आपको जीवन के किसी न किसी मोड़ पर काम आ सकती हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों, अगर आप अपने जीवन में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। दोस्तों, chanakya Niti के अनुसार यदि तुम जन्म मरण के चक्र से मुक्त होना चाहते हो तो जिन विषयों के पीछे तुम इंद्रियों की संतुष्टि के लिए भागते फिरते हो उन्हें ऐसे त्याग दो जैसे तुम विष को त्याग देते हो। इन सबको छोड़कर ईमानदारी, दया और सत्य का अमृत पियो। Chanakya जी आगे बताते हैं, वो कमीने लोग जो दूसरों की गुप्त खामियों को उजागर करते हुए फिरते हैं उसी तरह नष्ट हो जाते हैं जिस तरह कोई सांप चींटियों के टीले में जाकर मर जाता है। दोस्तों, कोई संदेश वाहक आकाश में नहीं जा सकता और आकाश से कोई खबर आ नहीं सकती। वहां रहने वाले लोगों की आवाज़ सुनाई नहीं देती और उनके साथ कोई संपर्क नहीं हो सकता। इसीलिए वो ब्राह्मण जो सूर्य और चंद्र ग्रहण की भविष्यवाणी करता है उसे विद्वान मानना चाहिए। Chanakya जी आगे बताते हैं, जिन्होंने वेदों का अध्ययन पैसा कमाने के लिए किया और जो नीच काम करने वाले लोगों का दिया हुआ अन्न खाते हैं उनके पास कौन सी शक्ति हो सकती है। वो ऐसे भुजंगों के समान हैं जो दंश नहीं कर सकते। दोस्तों, जिसके डांटने से सामने वाले के मन में डर पैदा नहीं होता और प्रसन्न होने के बाद जो सामने वाले को कुछ नहीं देता वो ना किसी की रक्षा कर सकता है और ना किसी को नियंत्रित कर सकता है। ऐसा आदमी भला क्या ही कर सकता है। Chanakya जी के अनुसार यदि नाग अपना फन खड़ा करे तो भले ही वो जहरीला ना हो, उसका ये करना सामने वाले के मन में डर पैदा करने को पर्याप्त है। यहाँ ये बात कोई मायने नहीं रखती कि वो जहरीला है या नहीं। आपको इंद्र के समान वैभव प्राप्त होगा यदि आप अपने भगवान के गले की माला अपने हाथों से बनाएं, अपने भगवान के लिए चंदन अपने हाथों से घिसें और अपने हाथों से पवित्र ग्रंथों को लिखें। Chanakya जी कहते हैं, गरीबी पर धैर्य से मात करें, पुराने वस्त्रों को स्वच्छ रखें, बासी अन्न को गर्म करें और अपनी कुरूपता पर अपने अच्छे व्यवहार से मात करें। इसके अलावा दोस्तों, जिसके पास धन नहीं है वो गरीब नहीं है, असल में वो अमीर है यदि उसके पास विद्या है। लेकिन जिसके पास विद्या नहीं है वो सब प्रकार से निर्धन होता है।
Chanakya के अनुसार हम अपना हर कदम फूंक फूंक कर रखें, हम छाना हुआ जल पिएं, हम वही बात बोलें जो शास्त्र सम्मत है, हम वही काम करें जिसके बारे में हम सावधानी पूर्वक पहले ही सोच चुके हैं। दोस्तों, जिसे अपनी इंद्रियों की तुष्टि चाहिए वो विद्या अर्जन करने के सभी विचार भूल जाए, और जिसे ज्ञान चाहिए वो अपनी इंद्रियों की तुष्टि भूल जाए। जो इंद्रिय विषय में लगा रहता है उसे ज्ञान कैसा, और जिसे ज्ञान है वो व्यर्थ की इंद्रिय तुष्टि में लगा रहे, ये संभव नहीं। Chanakya कहते हैं, वो क्या है जो कवि की कल्पना में नहीं आ सकता? वो कौन सी बात है जिसे करने में महिला सक्षम नहीं है? वो कौन सी बकवास है जो दारू पिया हुआ आदमी नहीं करता? और ऐसा क्या है जो कौवा नहीं खाता? दोस्तों, नियति एक भिखारी को राजा और राजा को भिखारी बना सकती है। वो एक अमीर आदमी को गरीब और गरीब को अमीर कर सकती है। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। हम आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही अपने दोस्तों में इसे शेयर करें। और इस वीडियो से आपने क्या सीखा और इस वीडियो में आपको सबसे ज़्यादा क्या पसंद आया, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। दोस्तों, मिलते हैं एक इसी प्रकार के अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।